नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आइए नजर डालते हैं सिंहभूम की खबरों पर। कारगिल शहीद राम भगवान केरकेट्टा की 25वीं पुण्यतिथि के अवसर पर आदिवासी उरांव समाज संघ चाईबासा के पदाधिकारियों और सदस्यों ने पोस्ट ऑफिस चौक में स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी।
समाज के अध्यक्ष संचू तिर्की की अध्यक्षता में श्रद्धांजलि कार्यक्रम आयोजित किया गया। उपस्थित सदस्यों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि आज हमारे समाज के लिए खुशी की बात है कि हमारा भाई जो देश के लिए लड़ते हुए अपनी प्राण की आहुति दी। दुख इस बात का है कि उनके जैसे सच्चे वीर को अब हम नहीं पा सकते हैं, लेकिन हम उनसे प्रेरणा लेते हुए समाज से जुड़े नव युवकों को देश सेवा हेतु प्रेरित कर सकते हैं, उन्हें आगे बढ़ा सकते हैं। मौके पर समाज के सलाहकार सदस्य बाबूलाल बरहा ने कहा कि कारगिल शहीद राम भगवान केरकेट्टा एक वीर सैनिक तो थे ही, साथ ही वे एक फुटबॉल प्रेमी थे। उरांव समाज खेल एवं सांस्कृतिक संस्थान के तत्वावधान में कर्मा त्योहार के उपलक्ष्य में पिछले 40 वर्षों से फुटबॉल का आयोजन सिंहभूम स्पोर्ट्स एसोसिएशन मैदान में होता आया है। कारगिल शहीद राम भगवान केरकेट्टा उस प्रतियोगिता में अवश्य भाग लेते थे, चाहे उनकी पोस्टिंग कहीं भी रही हो। वे इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए चाईबासा आते थे और इस प्रतियोगिता को सफल बनाते थे। 13 सितंबर 1999 को पाकिस्तान के विरुद्ध लड़ते हुए देश सेवा में उन्होंने अपनी शहादत दी थी। उन्हें श्रद्धांजलि देने हेतु समाज ने इस खेल प्रतियोगिता को उनके नाम समर्पित कर दिया, जो आज शहीद राम भगवान केरकेट्टा कर्मा पर्व दो दिवसीय फुटबॉल एवं खेल प्रतियोगिता के नाम से जाना जाता है।
उपायुक्त कुलदीप चौधरी ने जिला के सुदूरवर्ती मनोहरपुर, गुदड़ी, सोनुआ एवं टोंटो प्रखंड क्षेत्र में मोबाइल टावर अधिष्ठापन से संबंधित मामलों के समाधान हेतु बैठक की।
उपायुक्त द्वारा अद्यतन प्रतिवेदन समीक्षा के दौरान टेलीकॉम प्रतिनिधि द्वारा बताया गया कि कुछ एक स्थान पर वर्षा की वजह से पहुंच पथ खराब होने के कारण कार्य प्रारंभ नहीं हो पाया है, जिसे बारिश समाप्त होने के बाद प्रारंभ किया जाएगा। उपायुक्त ने निर्देश दिया कि मोबाइल टावर अधिष्ठापन के लिए चिन्हित भूमि जहां पहुंच पथ नहीं है, उन स्थानों के लिए टेलीकॉम प्रतिनिधि के द्वारा अन्यत्र भूमि चयन करने हेतु आवेदन समर्पित किया जाए। वैसे स्थान जहां अधिष्ठापन हेतु सामग्री ले जाने के लिए पेड़ों को काटने की आवश्यकता है, उन स्थानों के समीप में अधिष्ठापित मोबाइल टावर के साथ पेलोड शेयर करने हेतु विचार कर संबंधित प्रतिवेदन कार्यालय को उपलब्ध करवाना सुनिश्चित किया जाए। बैठक में उपायुक्त के द्वारा टेलीकॉम प्रतिनिधियों को निर्देशित किया गया कि जिन स्थानों पर समस्याओं का निराकरण कर लिया गया है, उन स्थानों पर यथाशीघ्र टावर निर्माण का कार्य प्रारंभ किया जाए।
चाईबासा के संत जेवियर उच्च विद्यालय लुपुंगुटू के मैदान में जिला स्तरीय खेलो झारखंड 2024 अंतर्गत एथलेटिक्स एवं खो खो खेल प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। इसका शुभारंभ जिला शिक्षा अधीक्षक प्रवीण कुमार एवं जिला खेल पदाधिकारी रूपा रानी तिर्की ने हरी झंडी दिखाकर किया। इस प्रतियोगिता अंतर्गत अंडर 14, 17 एवं 19 आयु वर्ग में बालक बालिका हेतु विभिन्न प्रतिस्पर्धा का आयोजन हुआ। इस प्रतियोगिता में प्रखंड स्तर पर स्पर्धावार प्रथम स्थान पर रहे बालक बालिकाओं के द्वारा भाग लिया गया। जिला स्तरीय प्रतियोगिता में प्रथम आने वाले बच्चे राज्य स्तर पर आयोजित होने वाले प्रतियोगिता में भाग लेंगे। आज की प्रतियोगिता में 100, 200, 400, 600, 800, 1500, 3000 मीटर दौड़, long jump, high jump, shot put, javelin throw आदि खेल का आयोजन किया गया। G K lounge family saloon, main road, Sadar Bazar, Chaibasa. हमारे यहाँ आपको hair cutting, facial smoothing, keratin, colour detan, straightening, hair treatment, skin treatment, bridal makeup की बेस्ट क्वालिटी की सुविधा मिलेगी। बेहतरीन सर्विस और बेस्ट प्रोडक्ट के साथ सारी सुविधाएं आपके चाईबासा शहर में उपलब्ध हैं। सेवाओं के लिए आए जी के लॉन्च सदर बाजार या फिर स्क्रीन पर दिए गए मोबाइल नंबर पर संपर्क करें। आप खेल से जुड़ा सामान खरीदना चाहते हैं तो कहीं और जाने की क्या ज़रूरत है। अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन है ना। हम आपको हर आइटम जमशेदपुर से भी कम कीमत पर चाईबासा में उपलब्ध कराते हैं। क्वालिटी प्रोडक्ट के लिए तो चिंता ही नहीं करनी है। चाईबासा शहर के सदर बाजार में एफएस टावर और जेएमपी चौक के पास दोनों ही जगहों पर संचालित होता है अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन। तो फिर सोचना क्या है, आइए अमित स्पोर्ट्स कलेक्शन और अपना पैसा और समय दोनों बचाइए। पश्चिमी सिंहभूम जिले के तातनगर प्रखंड के खेड़िया टांगर के ग्रामीणों ने बिजली विभाग के कनीय अभियंता पर जानबूझकर बिजली चोरी के मामले में फंसाने का आरोप लगाया है। ग्रामीणों की ओर से शुक्रवार को उपायुक्त को ज्ञापन सौंपकर सभी ग्रामीणों के खिलाफ की गई प्राथमिकी वापस लिए जाने की मांग की गई है। ग्रामीणों का कहना है कि विभाग के माध्यम से ही एजेंसी द्वारा उन्हें विद्युत कनेक्शन दिया गया है। घरेलू उपयोग के दौरान जो बिल आता था उसका पैसा सभी जमा करते थे, उसकी रसीद भी उनके पास है। मुख्यमंत्री ऊर्जा खुशहाली योजना के तहत 200 यूनिट प्रतिमाह बिजली माफ किया गया है। बिजली बिल माफ होने के बावजूद 12 सितंबर को कनीय विद्युत अभियंता ग्रामीण उपेंद्र कुमार द्वारा घरेलू उपयोग के अलावा टोका लगाकर एक किलोवाट बिजली चोरी का आरोप लगाया गया है, जो कि पूरी तरह से बेबुनियाद है। अभियंता द्वारा जानबूझकर ग्रामीणों को फंसाया जा रहा है। आपको बता दें कि 12 सितंबर को कनीय विद्युत अभियंता उपेंद्र कुमार द्वारा बिजली चोरी के मामले में छह ग्रामीणों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। जिनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ है, उसमें घसनी कुमारी, रेंगो पूर्ति, राधिका देवी, सीराम देवगम, सुरेश पूर्ति और बिरसा भगवान सिद्धू का नाम शामिल है। इन लोगों पर घरेलू परिसर में एलटी लाइन से टोका लगाकर अवैध रूप से बिजली चोरी करने का आरोप लगाया गया है।
चक्रधरपुर के विधायक और झामुमो के जिला अध्यक्ष सुखराम उरांव की तबीयत शुक्रवार को अचानक बिगड़ गई। उन्हें चक्रधरपुर अनुमंडल अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
जानकारी के अनुसार विधायक सुखराम उरांव को सुबह से ही दस्त की शिकायत थी। शुक्रवार को बंदगांव में आपकी योजना आपकी सरकार कार्यक्रम में भी शामिल हुए, जहां उनका ब्लड प्रेशर डाउन होने लगा। बंदगांव में ही प्राथमिक उपचार के बाद अनुमंडल अस्पताल चक्रधरपुर में चिकित्सकों ने जांच के उपरांत भर्ती कर लिया। फिलहाल उनकी तबीयत सामान्य है। देर रात उन्हें घर भेजा जा सकता है।
14 सितंबर से 2 अक्टूबर तक चलने वाले स्वच्छता ही सेवा अभियान के सफल संचालन को लेकर उपायुक्त कुलदीप चौधरी ने बैठक की।
उन्होंने पदाधिकारियों को बताया कि 14 सितंबर को राष्ट्रीय स्तर पर इस अभियान का शुभारंभ किया जाएगा और जिला में 17 सितंबर से अलग अलग तरह की गतिविधियों का आयोजन होना है। इसमें लोगों की भागीदारी पर जोर दिया गया है। इस वर्ष अभियान का थीम स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता है। अभियान के दौरान लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना, जन जागरूकता, व्यापक स्तर पर स्वच्छता हेतु प्रेरित करना, स्वच्छता शपथ, स्वच्छता रैली, ग्राम सभा, पौधारोपण, कचरे से कला, स्वच्छ स्ट्रीट फूड चैलेंज और धार्मिक, पर्यटन एवं ऐतिहासिक स्थल की सफाई शामिल है। उपायुक्त ने सभी संबंधित विभागों को आपसी समन्वय बनाकर अभियान को सफल बनाने का निर्देश दिया है। बैठक में उप विकास आयुक्त संदीप कुमार मीना, सहायक समाहर्ता अर्णव मिश्रा, पीएचईडी के कार्यपालक अभियंता विनोद कुमार सहित अन्य पदाधिकारी और अभियंता मौजूद रहे।
बरसात के कारण बरकेला मोगरा मुख्य सड़क के अधूरे कीचड़नुमा एरिया को झारखंड मुक्ति मोर्चा के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं द्वारा श्रमदान करके ठीक किया गया।
कुछ दिन पहले नाराज ग्रामीणों ने मंत्री दीपक बिरुआ का पुतला दहन किया था। इसके बाद मंत्री की पहल पर पार्टी के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं ने श्रमदान करके सड़क को चलने लायक बनाया है। यह सड़क लगभग बनकर तैयार है।
वन विभाग से एनओसी नहीं मिलने के कारण कुछ जगहों पर कार्य अधूरा है, जिसके कारण ग्रामीणों को असुविधा का सामना करना पड़ रहा है। झामुमो नेताओं ने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार की गलतियों के कारण सड़क का कार्य अधूरा है और अब भाजपा के नेता ही ग्रामीणों को बरगलाकर विरोध कर रहे हैं। आप सोने और चांदी का आभूषण खरीदारी करना चाहते हैं तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं, चले आइए श्याम ज्वेलर्स में। श्याम ज्वेलर्स में आपको सोने और चांदी के लेटेस्ट डिजाइन के आभूषण उचित मूल्य पर मिलेगा। श्याम ज्वेलर्स में सोने और चांदी के आभूषण की शुद्धता की शत प्रतिशत गारंटी है, तो फिर ज्यादा क्या सोचना है, आज ही आइए श्याम ज्वेलर्स। हमारा पता है सोनारपट्टी सदर बाजार चाईबासा। कार की सर्विसिंग या फिर डेंटिंग पेंटिंग करानी है तो अब जमशेदपुर क्यों जाना, चाईबासा में भी होगा सारा काम, वह भी विश्वसनीयता के साथ। Junction point boss service centre में चार पहिया वाहन से जुड़ा सारा काम होता है, वह भी भरोसे के साथ। Accidental service, denting painting, servicing, wheel alignment, washing, pickup and drop facility, pollution certificate, car accessories, यह सुविधाएं एक ही स्थान पर उपलब्ध है। हमारा पता है चाईबासा टाटा मार्ग, टेकासाई, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू, जी हाँ, नीलम शू का वादा, दाम कम मजबूती ज्यादा। नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा।
आया आया नीलम शू में स्कूल का पोशाक, लड़का लड़की छोटा बड़ा मिलेगा हर नाप।
नीलम शू लेकर आया है सभी स्कूलों का school dress, DAV school, Sant Xavier school, जिला स्कूल, एसपीजी मिशन, संत विवेका, रुंगटा, स्कॉट स्कूल इत्यादि के school dress, school bag, school जूते, मोजे, स्कूल बेल्ट, टिफिन बॉक्स इत्यादि उत्तम क्वालिटी के किफायती दामों में उपलब्ध है। तो अवश्य पधारें नीलम शू, राजाबाड़ी गली, सदर बाजार, चाईबासा। जी हाँ, नीलम शू का वादा।
8 सितंबर 1980 को गोवा गोलीकांड के दौरान पुलिस की गोली से घायल होने के बाद भी किस्मत से दुर्गुड़िया सिरका जीवित बच गए थे। एक माह पूर्व गिरने के कारण कमर में गंभीर चोट लगी और अस्वस्थ चल रहे थे। गोवा शहीद दिवस के दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनकी खोज खबर ली तो पता चला कि अस्वस्थ हैं और बिस्तर पर हैं। मुख्यमंत्री के निर्देश पर उपायुक्त द्वारा बेहतर चिकित्सा सुविधा मुहैया कराने के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया और अब उन्हें और बेहतर सुविधा के लिए रांची रिम्स रेफर कर दिया गया है। शुक्रवार की सुबह उन्हें एम्बुलेंस के जरिए रांची ले जाया गया।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।